किसी दिन जब आपके सामने कोई समस्या ना आये आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि आप गलत मार्क पर चल रहे हैं। स्वतंत्र होने का साहस करो जहां तक तुम्हारे विचार जाते हैं, वहां तक जाने का साहस करो और उन्हें अपने जीवन में उतारने का साहस करो। किसी चीज से डरो मत तुम अद्भुत काम करोगे यह निर्भेता ही है, जो क्षण भर में परम आनन्द लाती है सबसे बड़ा धर्म है अपने स्वभाव के प्रती सच्चे होना, स्वयम पर विश्वास करू जो अगनी हमें गर्मी देती है, हमें नश्ट भी कर सकती है, यह अगनी का दोश नहीं है शक्ती जीवन है, निर्भलता मृत्यू है, विस्तार जीवन है, संकुचन मृत्यू है, प्रेम जीवन है, ग्वेश मृत्यू है शारिरिक, बौधिक और आध्यात्मिक रूप से जो कुछ भी कमजोर बनता है, उसे जहर की तरह त्याग दो कुछ मत पूछो, बदले में कुछ मत मांगो, जो देना है वो दो, वो तुम तक वापस आएगा, पर उसके बारे में अभी मत सोचो जो तुम सोचते हो, वो हो जाओगे, यदि तुम खुद को कमजोर सोचते हो, तुम कमजोर हो जाओगे, अगर खुद को ताकतवर सोचते हो, तुम ताकतवर हो जाओगे कुछ सच्चे, इमानदार और उर्जावान पुरुष और महिलाएं, जितना कोई भीड एक सदी में कर सकती है, उससे अधिक एक वर्ष में कर सकते है खड़े हो जाओ हिम्मत वाले बनो, सब जवाबदारिया अपने सर ओड लो और याद रखो अपने नसीब के रचेता आप खुद हो उठो मेरे शेरो इस ध्रंग को मिटा दो कि तुम निर्बल हो लगातार अच्छे विचार सोचते रहना ही बुरे विचारों को दबाने का एक मात्र तरीका यही है जब तक आप खुद पे विश्वास नहीं करते तब तक आप भगवान पे विश्वास नहीं कर सकते जिस समय जिस काम के लिए प्रतिग्या करो ठीक उसी समय पर उसे करना ही चाहिए नहीं तो लोगों का विश्वास उठ जाता है जितना हम दूसरों के साथ अच्छा करते हैं उतना ही हमारा हृदय पवित्र हो जाता है और भगवान उसमें बसता है किसी की निंदा ना करें अगर आप मदद के लिए हाथ बढ़ा सकते हैं तो जरूर बढ़ाएं अगर नहीं बढ़ा सकते तो अपने हाथ जोड़िए अपने भाईयों को आशिरवात दीजिए और उन्हें उनके मार्क पे जाने दीजिए ब्रामान की सभी शक्तियां हमारे अंदर हैं यह हम ही हैं जिनोंने अपनी आंखों के सामने हाथ रखा है और रोते हुए कहा की अंधिरा है दिन में आप एक बार स्वयन से बात करें अन्यथा आप एक वहतरीन इंसान से मिलने का मौका चूक जाएंगे उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष ना प्राप्थ हो जाए